विवेर्स करपिया ध्यान दें, बेल आइकन दबाएं और टीवेफ की कोई वीडियो में स्ना करें सुबै के आठ बजे अरे भाईया आप देखिये गलत फेमी हुआ है हम रवीश कुमार नहीं है अरे सुनो तो साथ देखो अरे गुदगुदी हो रहा नहीं भाई देखो ममा कसम पत्र कायता छोड़ देंगे हमको पेलिएगा नहीं बस प्लीज आया क्या रूल कर लिया है कि तुमने नमस्कार दोस्तों मैं रामा लिंगम यादव आपका स्वागत करता हूँ अडे विद के नए एपिसोड में कहा जाता है कि जब सफलता के सभी दर्वाजे बंद हो जाते हैं तो एक और दर्वाजा खुलता है ये वाला बिगर बॉस के घर का दर्वाजा इस घर में एंट्री मातर उनी लोगों को मिलती है जिन्होंने जीवन में कुछ नहीं उखाड़ा हो तो आईए एंट्री लेते है लिगर बास का घर सर्प्राइजी से भरा हुआ है पहला सर्प्राइज है और मुझे कैमरा रखो तुम अब बहुत बहुत अच्छा नाचते आप लोग सुबै के नौ बजे बेगर बास अंदे हो क्या बे दिखनेरा में दिख रहा हूं हां दिख रहा है मैसेल्फ चंद्रचूर त्रिवेधी और्फ सीजी टीवी हलो चेक माइक चेक बिगर बास घर में वाइल काड एंट्री रामा लिंगम का हार्दिक स्वागत करते हैं बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू आओ अलेभट वाइल तो हावर यू बिगर बास बातचीत के लिए सिर्फ हिंदी भाशा का प्रेख करें जी डू यू अंडस्टाइंड यस सर अरे वो बिगर बास वो आपने सलमान भाई से बात की थी क्या मुझे अगले सीजन में ल अधिक जानकारी के लिए स्टोर रूम में संपर करें तो बताईए रामा लिंगम क्या लेंगे आप चाय कॉफी या टास्क जी नाश्टा तो मैं सुबह घर से करके राया था तो टास्क थोड़ा है भी हो जाएगा बाकी चाय ली जा सकती है तो किचन में जाईए और बरतन बास आपकी चाय कुछ मत कहिए रामा लिंगम बिगर बास समझ सकते है कि उनसे मिलने की खुशी में आपका गला भर आया है नहीं भरा नहीं यह खराब हो गया है ओ तो इससे पहले कि आप चाय में थूख दें बिगर बास आपको कुछ देना चाहते हैं सामने जो ड्रावर है उसे खोली ये वाला अरे वार रीजन टू स्टे अलाइव भाई भाई ये वाला नहीं दूसरा वाला अरे विक्ष ये हुई ना बाद बेगर बॉस एक मिनिट इसमें जिंजर वाला नहीं है मिन्थॉल ट्राइ करो वो भी अच्छी है लेकिन मैं हनी ट्राइ करूंगा क्योंकि मेरी गल्फ्रेंड मुझे प्यार से हनी बनी बुलाती है रवा लिंगम वो देखो 2000 का चुट्टा कहां नौटी बेगर बॉस ये देखो हनी वाली गायब हो गए चमतकारी बेगर बॉस मजा आ गया थैंक्यू बेगर बॉस आप समझाया कि आपका गला कभी खराब क्यों नहीं होता बेगर बॉस आफ्टर इंस्टेंट रिलीव तो चलिए इंटर्विव की शुरुआत करते है तो बिगर बॉस जी मेरा पहला सवाल आप से काफी औव्यस सवाल है और एक कई बार आप से पूछा गया होगा यही ना कि आप दिखते क्यों नहीं सामने क्यों नहीं आते नहीं मेरा पहला सवाल यह है कि आप एक औरत क्यों नहीं है क्या इस देश में बिगर बॉस बनने का अधिकार सिर्फ पुरुषों को है सिर्फ मर्दों को है जवाब दीजिए तो कैसी बात है जवाब दीजिए सर हमें बताईए क्या आपको नहीं लगता कि आपका ये रवया इस देश के, इस पुरुष परधान देश के असमाजिक तत्वों को बढ़ावा दे रहा है, उन्हें प्रोताहित कर रहा है, जवाब दीचे तो मेरा आखरी सवाल यही है, कि आप दिखाई क्यों नहीं देते, आप लोगों के सामने क्यों नहीं आते तुमने कभी हवा को देखा है नहीं, बिलकुल नहीं तुमने कभी सोच को देखा है नहीं तुमने कभी बिजली, इमोशन, टेस्ट, क्रैविटी, रेडियो वेव्स, डार्क मेटर, ब्लैक होल और बॉम्बे वेलरों लो मगर वो तो है न हाथ तो मतलब कभी कभी लगता है कि आप उनिच भगवान है और भगवान लोगों के सामने नहीं आते वे चोटे एक दिन के लिए लोनावला वाला गर मिलेगा क्या इस वीकेंड पर वार करना है अरे भाई आप कही घर है चाहो तो आग लगा दो हाँ तो रामा लिंगम क्या बोल रहा था मैं आप कहा कुछ बोल रहे थे बोल तो बस रहे थे मैं इंटर्व्यू की बात कर रहा हूं जी हाँ तो मैं ये कह रहा था कि अगर आप लोगों के सामने नहीं आएंगे अगर आप दिखाई नहीं देंगे तो लोगों को पता कैसे चलेगा कि आप दिखते कैसे हैं भीड तो देखी होगी ना आपने भीड से ही कोई एक शकल चुन लीजिए मैं वो हूं ये क्या है बिगर बॉस मिमिक्री साहब मिमिक्री मेट्रों की दर्वाजे दाइं तरफ से खुलेंगे तुम ही डायल की लेला क्रमांग का विक्स की गोली लो खिच-खिच जूर करें बस बस मैं समझ चुका हूँ जी हाँ मैं समझ चुका हूँ के बिगर बॉस शो खत्म होने के बाद पापी पेट के सवाल के लिए यहां वहां मू मारते फिरते हैं वहराल अगले स सवाल के और आगे बढ़ते हैं जो की थोड़ा संगीन सवाल है यह सवाल है कि अधिकतर लोगों का मानना है कि आपका शो स्क्रिप्टेड है तो जैसा कि स्कृप्ट में लिखा है कि यह शो स्कृप्टेड नहीं है इदर आओ बिगर बॉस जी मैं जानना चाहूंगा इस फोटो के पीछे का क्या राज है ये मिस्टर इंडिया के बड़्दे की फोटो है मैंने और आदित चोपडा ने इतनी धूमच आई थी कि आंटी को पुलिस बुलानी पड़ गई थी ये पुलिस आने के बाद की फोटो है और ये वाली तस्वीर अंद्रे हो क्या दिखाई नहीं देता वो खाली फ्रेम है तो चलिए अब दोस्ती से आगे बढ़ते हुए हम बात करते हैं प्रेम की प्यार की तो बिखर बॉस जी मैं ये जानना चाहूंगा कि आपको जीवन में पहला प्रेम कब मिला था पहली बार प्यार कब हो था पहला प्यार पहला प्यार के तो यादी मत दिलाओ मिया क्या हो गया अब डिप्रेशन उनको जनना मेरे को पढ़ाएगा तू तो चला जाएगा इंट्रिव्य लेके रहाद बैठके पैक मेरे को आपनाड़े पढ़ेंगे रहात मेने बोला तुमारे प्यार करने के लिए वेकर बॉस को आ रहारक है एक शबनी सुम्हाम है देखिए बिगर बॉस आपका नौकर फिजिकल हो नौकर नहीं हूँ मैं अगली सीजन का विनर हूँ स्क्रिप्ट याद करके पूरी रेसल भी कर लिए इस घर में में रोंगा या तो यह देखिये बेगर बास में क्रांति कारी पत्रकार हुए अपना इंटर्वी पूरा करके जाओंगा तुम देखने बेटा परी आप मुझे अभी के अभी कर्फेशन रूम में बलाईए और बंद करके रखे इसको क्या टंटापा लगा रखाये तुम लोगोंने विगरवास को टीक से रोने भी नहीं देते आप इस आदमी को बाहर निकालिए नहीं तो मैं अभी के अभी इस घर की दिवार फांद के निक चिडियाओर खली सियोड़ ए रहा है मैं एरलाइन्स की बात कर रहा था सिसी टीवी यह टास्का फार गए सुरो ना बिगर बॉस एक बड़ फिरसे केलते हैं जलबाग बिगर बॉस रामा लिंगम को इस जीत की राभी रधाई देते हैं मैं जानता था कि मुझ जैसा पत्रकार मुझ जैसा प्रांतिकारी पत्रकार ही इस तरीके के परतियोगीता का विनार हो सकता है बहुत बहुत धन्यवाद यह एक महीने बाद जी नरक हो गया रहा है कहा पसाद या रहे बिगर बॉस हमें लाइक करिये और शेर करिये जैस का मतलब है आपको यह वीडियो बहुत अच्छा लगा तो इसे लाइक करियो और शेर करिये अपने फ्रेंज के साथ और हमें सब्सक्राइब अगर तरी से नहीं हो पाना तो क्यों कोशिश कर रहा यह विक्स का दोस्तों अगर आपक अभी गला ऐसे खराब हो जाता है तो विक्स की गोई लो और खिच-किच दूर करो do try it now links of the website is in the description below and do follow us on instagram our insta handle is tvfqtyapa and to watch more awesome content please subscribe to tvf and download tvf play app and without any kitch-kitch do it right now